MS Excel 2016 के इस अध्याए में आप जानेंगे MS Excel 2016 का परिच्छे, MS Excel 2016 स्टार्ट करना और साथ ही जानेंगे रोज, कॉलम्स, वर्कबुक, वर्कशीट, त्यादी के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Microsoft Excel के कई वर्जिन्स पहले आचुके हैं और हर नए वर्जिन में Microsoft द्वारा कुछ नए फीचर्स एड़ किये जाते हैं, साथी उसे काम करने की दृष्टी से आसान बनाया जाता है और हर बार और अधिक आकरशकरू प्रदान किया जाता है। MS Excel 2016 इसके पुरानी सभी वर्जिन से अधिक उप्योगी है। इसके अलावा Excel में चार्ट, ग्राफ, डेटाबेस और डेटा एनलाईज किया जा सकता है। तो आईए हम Microsoft Excel 2016 की प्रारमभीक जानकारी देख लेते हैं। सबसे पहले Start बटन या फिर Window बटन पर क्लिक करें, All Programs में जाएं और यहां से Excel 2016 पर क्लिक करें। यह देखिए, यह Excel 2016 ओपन हो गया है। Left hand side में आपको वो फाइल्स दिखाई देंगी जिन पर आपने पहले काम किया होगा। और उन्हें आपको ढूनना नहीं पड़ेगा, आप डिरेक्ली यहीं से क्लिक करके उनको ओपन कर सकते हैं। यहां पर कई तरह के टेंपलेट्स दिये हुए हैं, जैसे Cash Flow Analysis, Stock Symbols Comparison, Calendar Insights, इत्यादी। आपको इन में से जिस भी टेंपलेट की जरुरत हो, उस पर क्लिक करके आप काम कर सकते हैं। उदारन के लिए हमको Student Schedule टेंपलेट चाहिए, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब Create पर क्लिक करेंगे, तो यह उपन हो जाएगा। अब हम Excel को Close कर देते हैं। अभी हमने MS Excel 2016 उपन करने का एक तरीका देखा था, अब उसे दूसरी तरह से उपन करना देख लेते हैं। Start पर क्लिक करें, नीचे Box में Excel 2016 टाइप करें, यह देखें सबसे उपर यह इसका नाम आ गया है। आप चाहें तो Enter Press कर लें, या फिर यहीं से क्लिक करके इसे खोल लें। यह देखें, MS Excel ओपन हो गया है। इसमें अब हम Blank Workbook ले रहे हैं। Excel में इस स्क्रीन पर सबसे उपर यहां पर Title Bar होता है। जिस भी नाम से File Saved होती है, वो नाम यहां पर दिखाई देता है। Left Side में आपको Quick Access Toolbar दिखाई देगा, जिसके सायता से आप ज्यादा तर काम आने वाले Features जैसे Save, Undo, Redo, इत्यादी का उप्योग कर सकते हैं। आप इन में अपनी जरूरत के मताबिक Options एड भी कर सकते हैं। और जिन Options की उप्योगिता नहीं हैं, उन्हें हटा भी सकते हैं। यहां पर आपको Ribbon दिखाई देता है, जिसमें File, Home, Insert आदी Tabs होते हैं। By default, MS Excel ओपन करने पर Home Tab सेलेक्टेड रहता है। इन सभी Tabs में अलग-अलग Block और उनके Options होते हैं। जैसे Home Tab में Clipboard, Font, Alignment इत्यादी Blocks हैं। इसी तरह Insert Tab में Table, Illustrations, Add-ins इत्यादी Blocks हैं। इसी तरह अलग-अलग Tabs में आपको अलग-अलग Blocks और उसके अंदर अलग-अलग Options या Features मिलेंगे। यहां पर View Tab के पास में Tell Me नाम का नया Advanced Feature है। इसका उपयोग करने के लिए या तो यहां पर क्लिक करें, या फिर अपने Keyboard पर Alter और Q प्रेस करें। इस Option के सहायता से आप Excel के किसी भी Option पर शीगरता से पहुँच सकते हैं। माली जे हम सर्च कर रहे हैं Background Option तो उसका नाम यहां पर Type करते हैं और यह देखिए नाम या टाइप करते ही यह Option यहां पर दिखाई देने लगा है। इस पर क्लिक करके आप इसे यूज़ कर सकते हैं। राइट हैंड कॉर्णर पर आपको Ribbon Display Option मिलता है जिसकी सहायता से आप इस Ribbon को Hide या Unhide कर सकते हैं। यहां पर देखिए तीन Options हैं। सबसे पहला है Auto Hide Ribbon। इसको सिलक करने पर यह देखिए यहां से Ribbon Hide हो गया है। कहीं भी क्लिक करेंगे तो Ribbon वापस चला जाएगा। दूसरा Option है Show Tabs। इसको सिलक करने पर उपर आपको केवल Tabs नज़र आएंगे। और अगर आप इसके अंदर की Commands चाते हैं तो उसके लिए उस Tab पर क्लिक करें। तो यह Ribbon आपको दिखने लगेगा और उसके अंदर के जो Blocks हैं वो भी नज़र आने लगेंगे। फिर अगर आप नीचे कहीं क्लिक करेंगे तो यह जो Blocks हैं वो हाइड हो जाएंगे। तीसरा Option इसमें है Show Tabs and Commands। इस पर क्लिक करने पर आपको Tabs और Commands यानि यह जो Ribbon है वो पर्मानेंटली नज़र आता रहेगा। अगर आप कहीं भी काम करेंगे तो भी यह हाइड नही होगा। Ribbon डिस्प्ले के पास आपको Minimize, Restore और Close बटन्स मिलते हैं। यहाँ आपको Name Box मिलता है। आप शीट में जिस सेल पर भी क्लिक करेंगे वो एड्रेस आपको यहाँ पर नज़र आएगा। जैसे कि हमने यहाँ पर क्लिक किया तो Name Box में B5 नज़र आ रहा है। इसका म आप जो भी फॉर्मूले या कोई भी वर्ड इत्यादी टाइप करेंगे वो आपको यहाँ पर नज़र आएगे। एक्सल में फाइल या वर्क बुक के अंतरगत वर्कशीट होती है जिसमें हम काम करते हैं और यह वर्कशीट रोज और कॉलम्स में डिवाइड़ होती है। और यह जो छोटे-छोटे बॉक्सेज हैं यह कहलाते हैं सेल्स। हर वर्कशीट में टोटल 16,384 कॉलम्स होते हैं और 10,48,576 रोज होती हैं। शीट के लेफ्ट साइड में रोज के लिए नंबर्स और अपर साइड में कॉलम्स के लिए अल्फाबेट लिखे होते हैं। जब भी कोई नई फाइल या वर्कबुक इंसर्ट करेंगे तो उसमें आपको बाई डिफॉल्ट एक वर्कशीट मिलेगी। यदि आप और वर्कशीट चाहते हैं तो आप अपनी जरूरत के अनुसार प्लस के चेन पर क्लिक करके और वर्कशीट एड़ कर सकते हैं। रिबन में सबसे पहला ओप्शन होता है फाइल का जिसमें आपको न्यू, ओपन, सेव इत्यादी ओप्शन मिलते हैं। यदि आप Excel 2007 पर काम कर रहे हैं, तो ये ओप्शन्स आपको Office बटन के अंतरगत मिलेंगे। इस एरो पर क्लिक करने पर आप वापस में स्क्रीन पर आ जाएंगे। यहां आपको राइट साइड में और नीचे की तरफ स्क्रोल बार मिलेगा, जिससे आप डेटा को ऊपर नीचे और दाएंबाएं स्क्रोल करके देख सकते हैं। नीचे स्टेटस बार है, आप जो वाल्यू सेलेक करेंगे, उनका एवरेज, काउंट, सम आपको यहां पर नीचे नज़र आ जाएगा। यहां पर पेज को देखने के अलग-अलग लेयाउट्स हैं, जिने हम बाद में समझेंगे। और यहां राइट एंड साइट पर जूम बटन दिया गया है, जिससे आप पेज की साइज को छोटा या बढ़ा करके देख सकते हैं। MS Excel 2016 के इस अध्याय में आपने जाना MS Excel 2016 का परिचे, MS Excel 2016 स्टार्ट करना और साथ ही जाना रोज, कॉलम्स, वर्क बुक और वर्कशीट इत्यादी के बारे में। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, तो इसे लाइक करें, अने लोगों के साथ इसे शेयर करें, और नई वीडियोज की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।